नमस्कार दोस्तों उन्नती एस्टो वाला आप सब का स्वागत करता है आज मैं इस वीडियो के द्वारा बुद्ध पुर्णिमा के दिन यानि शुक दिन योग तो आज सुबह के टाइम ही था सिद्योग लेकिन आज का दिन बहुत अच्छा है रात के समय ग्रहन भी है देखिए ग्रहन के दोरान आप अपने इस्ट देवता को या देवी देवताओं को जहां जिस कल्चर में रह रहे हैं याद करते हैं तो आपको बहुत शांती मिलती है या उनके किसी भी रूप में उनसे अपना contact करते हैं या किसी भी रूप में आप कहली जी मैं याद करने की कोशिश करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगते हैं आज से मैं आपके सामने एक सिरीज के तहत वीडियो लेके आऊंगा चाहे उसको एक देखे, दो देखे या हजारों देखे लेकिन वो जो सिरीज है ये बेसिकली इसका ठीम रहेगा कि एस्ट्रोजी में डरना नहीं चाहिए एस्ट्रोजी में एस्ट्रोजर को बहुत बड़ी-बड़ी बाते नहीं करनी चाहिए आज कल मुझे मालूम है सभी एस्ट्रोजर बहुषर मलिका के विशे में बात कर रहे हैं जो बहुत साल पहले लिखी गई है मुझे उसमें कोई भी डाउट नहीं है मेरे पास भी वो किताब है और मैं भी उसको पढ़ने की कोशिश कर रहा है लेकि मेरा पाकी सब लोगों से एक अलग मत है वो मत यह है कि जब तक आप जीवित हैं जब तक आपने आपकी प्रभू ने ड्यूटी लगाई है कि आप जीएं तब तक अच्छे मन से बगैर माइंड में कोई डाउट लाए आप जीएं और अपने समय का सुध्य प्योग करें मेरी एस्टलोची कभी भी यह नहीं रहती कि मैं लोगों को डराऊ बाकी सब की अपनी इच्छा है जो जैसा करेगा चाहे मैं भी अगर गल्द काम करूँगा तो गल्द रजल्ट होगूँगा अगर कोई और करेगा तो वो भी करेगा अगर अच्छे करम करेंगे तो सब लोग अच्छे रजल्ट होगूँगा मेरा यही कहना है कि जितने भी अच्छे लोग अच्छा कारिये कर सकते हैं भगवान उनकी अवश्य ही सैता करेगे कौन जीवित रहेगा कौन नहीं रहेगा वो प्रम पिता परमेश्वर पर छोड़ दें और सब लोग अच्छे कारिये करने की कोशिश करें देखिए बुद्ध पुर्णिमा के दिन आप अपनी बुद्धी की शरण में जाएं अपने जो नियम है प्रकति के नियम है उनकी शरण में जाएं और आप अच्छे लोगों का संकरे उनकी शरण में जाएं तो यहाँ पे बुद्धम शरणम गच्छामी, धमम शरणम गच्छामी, शंगम शरणम गच्छामी यह सब इसी चीज़ की तरफ इंडिकेट कर देएं अमें यह भी मालूम कि भगवान बुद्ध को भी विष्णु के अटारों में गेना जाएं देएं अगर हम किसी भी रूप में भगवान विश्न आप चाहे श्री राम का नाम लेते हैं चाहे श्री किशन भगवान का लेते हैं या किसी और रूप में आप लेते हैं अगर आप जोड़े रहेंगे और सही रूप से गुद्धी का, प्रकति के नियमों का और अच्छे लोगों का संग करेंगे या दूर जाकर अच्छा संगत और लोगों के लिए क्रेट करेंगे आपका कुछ बुरा नहीं जब मैंने ब्रिगुन अंदिनाडी पढ़ाना शुरू किया था, एक इंसाइट मेरे अंदर आई थी कि पेड़ पोदों के अंदर भी जीव है, इंसानों के भी जीव है जितनी आत्माई भगवान ने बनाई हैं, वो आत्माई फिक्स है पहले पेड़ पोदे ज़्यादा थे, इंसान कम थे, अभी इंसान बहुत ज़्यादा हो गए हैं, पेड़ पोदे कम हो गए हैं क्योंकि पेड़ पोदे भी बोलते हैं, आपस में कम्निकेट करते हैं, उनमें भी एक लाइफ साइकल है और ये मेरे बहुत पहले आज से लिड़ दो साल पहले जब मैंने ब्रिगुनंदी नाड़ी पढ़ाए उस बैच के स्टूडेंट्स को पढ़ाया है जो ये वीडियो देखेंगे अगर बार में उनको भी पता चल जाएगा क्योंकि आपको नहीं पता है कि आप नेक्स जीवन किस रूप में लेने वाले हैं कर्मों के हिसाब से आप पेड़ पोदर के रूप में लेंगे एनिमल के रूप में लेंगे या इनसान के रूप में लेंगे अगर आपको इनसान का रूप मिला है इसको गर आप बत्तर कर दे तो इस साइकल का जो भी प्रिड चल रहा होगा, इंसान का सरण जब या जनम हमें मिलता है, तो यही कहा जाता है कि हम अपने इतने अच्छे करम कर ले कि हम जरम मरन के साइकल से बहार आ जाएं, यानि मोक्ष प्राप्ति की और बढ़ सके. अब कितने किसके जीवन हैं, ये भी आज की क्लास का विशे नहीं है, आज की क्लास का विशे यही है, कि आज मैंने पहले तो एक जंगल की पिक्चर लगानी थी, जिसमें पेड़ पोते थे, क्योंकि मैं अभी देख रहा हूं कि लोग बोल रहे हैं, परले आएगी, सब कुछ नस्ट हो जाएगा, इतने लोग बचेंगे, कम शुकर है इस चीज़ का कि वो लोग ये तो बोल रहे हैं कि इतने लोग बचेंगे, नहीं उनका बस चले तो वो कहें कि कुछ भी नहीं बचेगा, तो उसी बात को आगे बढ़ाते वे, मेरा ये मानना है कि जितने लोग बच उनमें से आप ही क्यों न बचे अगर आपके बचने का जो स्कोप है वो अच्छे कारिये करके बचने का स्कोप है तो आप अपनी बुद्धी का यूज करें अपनी प्रकृति के नियमों का फालो करें और अपने अच्छे संग का फालो करें अच्छे आचरन का फालो करें और और आप खुश में जिन्दगी बिताएं ये उस से संबंदित बात है अगली क्लास में कुछ और बात करूँगा लेकिन आज का क्लास का टॉपिक क्या है अभी हमारे हिंदुस्तान में जैसा मैं ब्रिगुनंदी नाडी में कंसेट लगाता हूँ उसके इसाब से हम 76th year में चल लेगा तो आप ये मेरे वीडियो जो चाहे प्रेडिक्शन फुल्फिल हूँ ना हूँ मैं कोई वीडियो डिलीट नहीं करता हूँ क्योंकि मैं एक एस्ट्रोजी का चात्र मान के वो चीजों को अप्लाई कर रहा हूँ तो 77th year जब इंडिया का स्टार्ट होगा तो उस टा या विदेश में सैटल्ड हो गई हैं उनका इंडिया वापिस आने का साइकल प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा आए कितने साल चलेगा इसकी बात अभी मैं नहीं कह रहा हूँ लेकिन कम से कम अभी कुंडली के साब से ये 4 साल का साइकल रहने वाला है अगर वो 2015 अगस 2023 से च साइकल आप ये कह सकते हैं 14 अगस 2027 के बीच में चलेगा और किस येर पे 14 लोग रिटन करेंगे एवरिज ये किसी और कुंडली में या किसी और वीडियो में मैं आपको बता हूँगा लेकिन ये साइकल जो है ये खाली विदेश से आने का नहीं है कि मान लीजिए कोई अपने जहां basic roots पे belong करता है वहां पे जाके कोई property खरीदेगा या कोई investment करेगा वो एक अपना option रखेगा कि मुझे वापिस आना है तो मैं वहां हूँ जहां पे पैदा हूँगा तो 77th year से लेके 81 year के बीच में जब इंडिया का chart का progression चल रहा है तो इंडिया के लोग जो भी होंगे वो सब अपनी वापिसी जड़ों से जड़ने की जुड़ने की कोशिश करेंगे तो ये आज की वीडियो में बुद्ध पृणिमा के दिन मेरे उननती एस्टो वाला YouTube चैनल पर जो लोग जुड़े हैं या विजिट करते हैं आप देखिएगा ये आपको होती हुई और अगर आप इस तरह की चीज़े घ्रिगुनंदी नाडी से या वैदिक से सीखना चाते हैं और अपनी एस्टो जी में सिरफ और सिरफ पॉस्टिव चीज़े रखना चाते हैं देखिए एस्टो जी में पैसा वही कमा सकता है जो लोगों को डराएगा और ड्राएब अग अगर मेरे प्रकरति के नियम के अनुसार करम कटते होंगे तो वो कटने में इसका सहयोग मिले तो इसी वेसिस पे मेरे चैनल पर वीडियो मिलते हैं और मिलते रहेंगे जो भी लोग आके इनका आनद उठाना चाहें वो आ सकते हैं जैशिर्गा